तो फ्रेंड्स, हम लोग बात कर रहे थे बिजनेस स्टडीज के चैप्टर नंबर सिक्स की। स्टाफिंग हमारा चल रहा था। मैं इसके चार पार्ट आपके लिए अपलोड कर चुका हूं, जिसमें मैं आपसे तीसरे और चौथे पार्ट के बारे में बता दूं। तीसरा पार्ट था रिक्रूटमेंट, चौथा पार्ट था सिलेक्शन, और ये पांचवा आखिरी पार्ट हमारा Training and Development. क्योंकि स्टाफिंग के अंदर ये तीन ही है बेसिकली चीज़ें, कौन-कौन सी? रिक्रूटमेंट, सिलेक्शन, फिर Training and Development. ठीक है, तो चलो हम लोग बात करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि आखिर Training and Development क्या होता है। देखो, ट्रेनिंग का मतलब आप एम्प्लॉय की स्किल को इंक्रीज करने के लिए जो भी एक्टिविटीज़ करते हो वो आपकी ट्रेनिंग कहलाती है। यानी आप चाहते हो कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो वर्कर्स हैं, वो बेटर तरीके से काम करें, वो अच्छे तरीके से काम करें, वो परफेक्ट तरीके से काम करें, जिस तरीके से आप चाहते हो उस तरीके से वर्कर काम करें, तो आप उन्हें क्या प्रोवाइड करते हो? ट्रेनिंग। ठीक है, Development का मतलब, Development का मतलब overall growth of the employee, employees की, वर्कर्स की ओवरऑल ग्रोथ को ही आप क्या बोलते हो? Development. अब Development आप किसी भी रूप में कर सकते हो, चाहे उसे ट्रेनिंग प्रोवाइड करके, चाहे उसे प्रमोशन प्रोवाइड करके, चाहे उसका सैलरी में इंक्री-, इंक्रीमेंट करके, आप कैसे भी उसका Development कर सकते हो। जनरली अगर हम लोग कहें तो Development एक बड़ा शब्द है, ट्रेनिंग एक Development का छोटा सा पार्ट है। Training Development कॉन्सेप्ट के हिसाब से एक बड़ा टर्म है और Development का ही एक छोटा सा पार्ट क्या है? ट्रेनिंग। तो Development का मतलब overall growth of the employee. Generally हम लोग हर एक पर्सनल एम्प्लॉय की बात करते हैं Development में कि इस एम्प्लॉय की कितना Development हुआ, कब कब कितने कितने इंक्रीमेंट्स मिले इसको, तो उसे हम क्या बोलते हैं? Development. देखो हम लोग जल्दी से दोनों की मीनिंग रीड कर लेते हैं। तो सबसे पहले training. Training means equipping the employees. आपको एम्प्लॉय को क्या करना है? इक्विपिंग करना है। इक्विपिंग का मतलब यहाँ पर ये समझ लो सुसज्जित करना, या ये समझ लो कि हम एम्प्लॉयज़ को वो सारी चीज़ें प्रोवाइड कर दें। किस चीज़ के लिए? With the required skill to perform the job. जो भी उसे जॉब परफॉर्म करने के लिए जिस भी स्किल की उसे आवश्यकता है उस स्किल से आप उसे सुसज्जित कर दो, वो स्किल आप उसे प्रोवाइड कर दो, ये आपकी ट्रेनिंग कहलाती है। बाकी the candidates are sent for training. Candidates को हम लोग ट्रेनिंग पे भेजते हैं। क्यों भेजते हैं? So that they can perform, जिससे वो परफॉर्म कर सकें the job in the expected manner. तो वो हमारे एक्सपेक्टेड मैनर में, जिस मैनर में हम चाहते हैं उस मैनर में वो जॉब को परफॉर्म करे, इसलिए हम उसे कहाँ भेजते हैं? ट्रेनिंग के ऊपर। ठीक है, अब जरा Development समझो। तो development refers to overall growth of the employee. Development का मतलब एम्प्लॉय की ओवरऑल ग्रोथ हमारी Development कहलाती है। तो it focuses on personal growth and successful employee development. तो ये किस पर फोकस करती है? एक तो पर्सनल ग्रोथ पे, यानी एम्प्लॉय की पर्सनली कितनी ग्रोथ हो रही है। दूसरी सक्सेसफुल एम्प्लॉयज Development, यानी पूर्ण तरीके से आप एम्प्लॉयज का कैसे Development कर रहे हो। इसके अलावा development is much wider in concept, ये ध्यान रखना, कॉन्सेप्ट के हिसाब से बात करें तो Development एक बहुत बड़ा शब्द है। ठीक है, कंपेयर टू training, और training के हिसाब से बात करें तो भी बहुत बड़ा टर्म है, लेकिन जो training है वो Development का एक छोटा सा पार्ट है, शायद नेक्स्ट लाइन में वही है, as training is only a part of Development. ठीक है, चलो इसके बाद अब हम लोग बात कर लेते हैं need for training and development. अब ये बताओ training और Development की आवश्यकता क्यों होती है, हम एम्प्लॉयज़ को training क्यों प्रोवाइड करते हैं, हम उनका Development क्यों करते हैं। तो देखो Training और Development के एक तो ऑर्गेनाइजेशन को फ़ायदा होता है, यानी हमारी कंपनी है तो हम अगर training प्रोवाइड कर रहे हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा है। क्या क्या फ़ायदा है मैं अभी बात करता हूँ। दूसरी चीज़, जो एम्प्लॉय है, जो वर्कर है, उसे भी तो फ़ायदा है training का, तो फ़ायदा दोनों लोगों को है, ऑर्गेनाइजेशन को भी और वर्कर को भी। तो हम लोग एक एक से बात करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं benefit of training and development for organisation, कि हमारी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को, हमारी कंपनी को क्या बेनिफिट है अगर हम training प्रोवाइड करते हैं तो, अगर हम वर्कर्स को ट्रेंड करते हैं तो क्या बेनिफिट है। आप लोग सोच रहे होंगे सर आप वो तो बता ही नहीं रहे हो types of training, on the job, off the job, इसके बाद मैं उसकी भी बात करूंगा, आप लोग परेशान मत हो, ठीक है। तो सबसे पहले benifits, वो भी किसको, ऑर्गेनाइजेशन को, किस चीज़ के, Training and Development के। देखो जरा, सबसे पहला पॉइंट है रिड्यूस्ड लर्निंग टाइम, वो जो सीखने का समय है उसे कम कर देती है। कौन, training and development. जनरली आप क्या करोगे, काम के साथ साथ अगर आप सीखोगे, काम भी चल रहा है साथ में सीख भी रहे हो, तो मतलब स्लो स्लो आप सीखोगे। जबकि अगर आप पहले पूरी तरीके से आप सीखने पे ध्यान दो, ओनली training पे फोकस करो, तो आप ज़्यादा बेटर तरीके से ज़्यादा जल्दी सीख जाओगे। ठीक है, एक नया एम्प्लॉय स्लो स्लो काम करता है, बट अगर आप उसे training प्रोवाइड कर दो तो वो ज़्यादा बेटर तरीके से काम करेगा स्टार्टिंग से ही। तो इससे हमारा जो लर्निंग टाइम है, वो सीखने का टाइम है, वो कम हो जाता है। सेकेंड पॉइंट है बेटर परफॉर्मेंस। एक अच्छे परफॉर्मेंस के लिए आप चाहते हो एम्प्लॉयज़ अच्छे से परफॉर्म करें, हम जिस हिसाब से चाहते हैं वो उस हिसाब से परफॉर्म करें, तो आपको क्या करना पड़ेगा, training प्रोवाइड करनी पड़ेगी। फिर है हमारे पास एटीट्यूड फॉर्मेशन। अब देखो जिस भी एम्प्लॉयज़ को हम लोग training प्रोवाइड कर देते हैं उनमें एटीट्यूड आ जाता है। एटीट्यूड तो समझते हो ना कि जो जिस भी काम कर रहे हैं वो लोग, उसके काम के प्रति एटीट्यूड आ जाता है। अब वो काम पहले की अपेक्षा ज़्यादा बेटर तरीके से करेंगे, बाकी सारे एम्प्लॉयज़ में उन्हें ये फील होगा कि हम ज़्यादा बेटर पर्सन हैं। बेटर क्यों है? क्योंकि हम training करके आए हैं। तो इससे एटीट्यूड फॉर्म होता है, जिससे काम और बेटर तरीके से होता है, काम और परफेक्ट तरीके से होता है। उसके बाद एड्स इन और हेल्प इन, तो सीधा एड्स इन तो यहाँ से हटाई दो, सीधा लिखो इस पॉइंट को, helps in solving operational problem. अगर ऑपरेशन में, बिजनेस ऑपरेशन में अगर कहीं कोई प्रॉब्लम आती है तो जिस बंदे ने training ले रखी है, जिसका Development हुआ है, वो उस प्रॉब्लम्स को आसानी से सॉल्व कर सकता है। क्यों? क्योंकि उसने training में ये सारी चीज़ें सीखी हुई हैं, तो इसलिए वो ऑपरेशन प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकता है। इसके बाद managing man power need. Man power need यानी आपको डिपार्टमेंट के अंदर, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कितने लोगों की आवश्यकता है।
कौन पहचानेगा? जिस पर्सन को ट्रेनिंग प्रोवाइड की है वो। और अगर बाई चांस एक या दो वर्कर कम भी पड़ रहे हैं तो जो ट्रेंड पर्सन है वो अपने हिसाब से मैनेज कर लेगा उस चीज़ को, यानी मैन पावर नीड को मैनेज करके चलेगा। कौन पर्सन? जिस पर्सन ने ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रखी है। और एक last point, help to adopt changes. अगर बाई चांस कोई चेंजेस करना चाहते हो या ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई चेंजेस हो रहे हैं तो उन सबको अडॉप्ट कर लेना, ये भी आखिर कौन फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा? हमें ट्रेंड पर्सन, जिसके पास ट्रेनिंग मौजूद है वो पर्सन। तो ये तो थे सारे पॉइंट वो जो ऑर्गेनाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी ऑर्गेनाइजेशन को ये सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। अब हम लोग देख लेते हैं कि आखिर वर्कर के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से बेनिफिट्स हैं, वर्कर्स को इससे क्या-क्या फ़ायदा मिलेगा। तो सबसे पहली चीज़ है बेटर करियर ऑप्शन। तो देखो वर्कर को बेटर करियर ऑप्शन मिलता है। क्यों? आप सपोज करो मैं एक वर्कर हूँ, ठीक है, कंपनी ने मुझे ट्रेनिंग प्रोवाइड की है। अब जब कंपनी ने मुझे ट्रेनिंग प्रोवाइड की है, कंपनी ने मेरे ऊपर काफ़ी सारा खर्चा किया है, तो कंपनी क्या एक दो महीने काम करवा के मेरे को भगा देगी? ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि कंपनी ने जिस पर्सन पे खर्च किया है उस पर्सन से वो काफ़ी लंबे समय तक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करवाएगी। तो ये समझ लो कि आपको जॉब सिक्योरिटी की फीलिंग आ जाएगी। किससे? ट्रेनिंग और डेवलपमेंट से। ठीक है, तो आपके पास करियर ऑप्शन बेटर रहेगा, आप काफ़ी लंबे समय तक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करोगे। सेकंड पॉइंट है अर्निंग मोर। अब आप समझ सकते हो डेवलपमेंट में तो आप सीधा समझ सकते हो कि आपका प्रमोशन होगा तो आप ज़्यादा कमाओ-, कमाओगे। ट्रेनिंग में भी सेम चीज़, अब आप पहले की अपेक्षा ज़्यादा गुड्स बनाओगे तो आप पहले की अपेक्षा ज़्यादा अर्न करोगे। उसके बाद है boost up the morale of the employees. Morale का मतलब याद है आप लोगों को, हौसला बढ़ाना। तो इससे ट्रेनिंग और डेवलपमेंट से जो एम्प्लॉयज़ का मोरल है, जो एम्प्लॉयज़ का हौसला है, वो बढ़ता है। उन्हें लगता है कि यार आज इस एम्प्लॉय की ट्रेनिंग प्रोवाइड की गई, कल हमें भी प्रोवाइड की जाएगी, कल हो सकता है हमें भी प्रमोशन मिले। तो इससे एम्प्लॉयज़ का मोरल अप होता है। और एक last point, less chances of accidents. तो ध्यान रखना ट्रेनिंग और डेवलपमेंट से एक्सीडेंट्स के चांसेस कम होते हैं, क्योंकि जनरली क्या होता है, ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं तो वर्कर्स काम को अच्छे तरीके से पहले सीख लेते हैं, उसके बाद काम को करते हैं, तो इससे एक्सीडेंट्स के चांसेस कम हो जाते हैं। इसके बाद एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना थोड़ा बहुत नहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो क्या है? METHODS OF TRAINING. अब आप ट्रेनिंग कैसे प्रोवाइड करते हो, उसके दो तरीके हैं। पहला On-the-Job, दूसरा Off-the-Job. देखो दोनों वैसे नाम से ही पता चल रहा है। On-the-Job यानी आप काम भी कर रहे हो, आप अपनी जॉब भी परफॉर्म कर रहे हो और आप ट्रेनिंग भी ले रहे हो, यानी काम करने के साथ-साथ आप ट्रेनिंग लो, वो On-the-Job. Off-the-job का मतलब कि काम टोटली बंद, आप काम अब कुछ भी नहीं करोगे। काम से अलग से हटके आपको जब किसी मॉडल वगैरह को दिखा के आपको चीज़ें समझाई जाएं तो उसे आप बोलते हो Off-the-Job. देखो दोनों को रीड भी कर लेते हैं। When the employees are trained while they are performing the job, जब वो जॉब को परफॉर्म कर रहे हो, जब उन्हें ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाए, that is On-the-Job.
It is known as On-the-Job training. Under this method the employee learn by doing. इसमें एम्प्लॉय कैसे सीखते हैं? लर्न बाय डूइंग, करके सीखो। जबकि इसमें ऑफ द जॉब में, Off-the-job training means training the employees by taking them away from their work position. ध्यान रखना, वो वर्क पोजीशन से उन्हें हटा दिया जाता है, टोटली दूर रखा जाता है वर्क पोजीशन से, जहाँ काम हो रहा है वहाँ वो लोग training नहीं लेते हैं, training हट के लेते हैं कहीं पे। तो which means employees are given a break from the job and sent for training. तो उन्हें जॉब से ब्रेक दिया जाता है कि भाई अब आपको काम नहीं करना है, अब आपको क्या करना है, पहले आपको training पे जाना है, यानी आप कहीं दूसरी जगह जाओगे जहाँ से सीख साख के फिर आओगे आप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो चलो एक एक से डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। और सबसे पहले मैं बात करता हूँ आपसे On-the-Job training की, कि On-the-job training के अंदर कौन कौन से मेथड्स आएंगे। तो On-the Job के अंदर काम करते करते सीखने के साथ आपके पास तीन मेथड आएंगे। कौन कौन से? पहला है Apprenticeship programme, दूसरा है Internship और तीसरा है Induction or orientation training. तीसरा तो ठीक है, आसान है बिल्कुल, बट ये दो जो स्टार्टिंग के है ना, Apprenticeship प्रोग्रामिंग और Internship, ध्यान रखना आप मोस्टली स्टूडेंट्स 90% स्टूडेंट्स कंफ्यूज यहीं पे होते हो, दोनों में कंफ्यूज हो जाते हो कि यार दोनों लगभग लगभग सेम ही तो हैं। बट अब जरा ध्यानपूर्वक आप लोग बातें सुनना मेरी, मैं क्या बता रहा हूँ। सबसे पहले सुनो Apprenticeship प्रोग्रामिंग। अब Apprenticeship प्रोग्रामिंग में क्या होता है, आपको ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही, ठीक, मैं जिस कंपनी में काम कर रहा हूँ उस कंपनी की ही मैं बात कर रहा हूँ, उसी में मैं काम कर रहा हूँ, मुझे एक मास्टर वर्कर अपॉइंट कर दिया। कौन अपॉइंट कर दिया? Master worker. मास्टर वर्कर तो समझते हो ना, जिसे काम ऑलरेडी आता है अच्छी तरीके से। अब मैं मास्टर वर्कर को के काम को देख रहा हूँ, देखते देखते सीख रहा हूँ, थोड़ी बहुत उसके साथ हेल्प भी कर रहा हूँ। ये आपका क्या कहलाता है? Apprenticeship प्रोग्रामिंग। क्योंकि काम चल रहा है और काम के चलते चलते हम सीख रहे हैं, तो ये On-the Job भी है और इसको क्या बोलेंगे? Apprenticeship प्रोग्रामिंग। अब रीड करने से पहले दूसरा और समझ लो, Internship. Internship का मतलब होता है जनरली आप यहाँ पर अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम नहीं कर रहे हो, आपको छः महीने के लिए किसी आ, ये समझ लो कॉर्पोरेट सेक्टर में या किसी दूसरी कंपनी में भेजा जाता है। किस लिए? कि जहां वो काम चल रहा है वहां उनके साथ काम में हेल्प करो, उस काम को ऑब्जर्व करो, देखो और वहां सीखो। ये कहलाता है आपका Internship. अब मैं समझता हूं कि आपको Internship अभी ज़्यादा क्लियर नहीं हुआ होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। मेरी बात सुनना, आप क्लास ट्वेल्थ के बाद हो सकता है बीबीए करो, हो सकता है बीकॉम ऑनर्स करो। अब इनमें क्या होता है, बीकॉम ऑनर्स में तो वैसे नहीं होता है, मैं आपको बीबीए की बात बताता हूँ, या आपने एमबीए की बात सुनी हो तो एमबीए का भी सुनो। बीबीए और एमबीए की बात बता रहा हूँ। देखो क्या होता है जनरली, चार महीने सपोज करो आपने सेमेस्टर की पढ़ाई की, ठीक है, वैसे तो छः महीने का सेमेस्टर होता है, लेकिन मैंने कितने महीने की बात की, चार महीने। चार महीने आपने कॉलेज में खूब ये समझ लो थ्योरेटिकल नॉलेज ली, ठीक, थ्योरी नॉलेज तो ले ली, अब प्रैक्टिकल नॉलेज कैसे लोगे भाई? ऐसा तो है नहीं आप कॉलेज को ही अपनी कंपनी बना दो तो भाई हम यहीं काम करके देखेंगे। तो कॉलेज वाले क्या करते हैं, मैं कॉलेज की बात कर रहा हूँ, यूनिवर्सिटीज़ की बात कर रहा हूँ, कॉलेज वाले क्या करते हैं, एक सेमेस्टर में एक महीने की आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। अब ये कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करता है, कहीं एक महीने की, कहीं पंद्रह दिन की। वो क्या करते हैं, आपको किसी प्राइवेट कंपनी के पास या किसी गवर्नमेंट कंपनी के पास एज अ ट्रेनिंग के तौर पर भेजते हैं, यानी आप ट्रेनिंग करने के लिए जाते हो। तो जिस भी कंपनी में जाते हो वहाँ से वो आपको एक सर्टिफिकेट फिर लास्ट में बना के देते हैं कि हाँ हमारे पास एक महीने की ट्रेनिंग आपने कंप्लीट की। ठीक है, ये आपका क्या कहलाता है, ये कहलाता है Internship. तो जनरली जब आपको एक महीने के लिए दूसरी कंपनी में भेजा जाता है ट्रेनिंग करने के लिए, उसे बोलते हैं Internship. ठीक, तो यहाँ पर देखो दो प्रकार के इंस्टीट्यूशन है, कौन कौन से, एक है प्रोफेशनल इंस्टीट्यूशन, वो कौन है, अपना कॉलेज, कॉलेज ही तो थ्योरेटिकल नॉलेज प्रोवाइड कर रहा है ना। तो एक है हमारा कॉलेज, एक है कॉर्पोरेट सेक्टर यानी कंपनी। कॉलेज वाले क्या करते हैं, अपने स्टूडेंट्स को कहाँ भेजते हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर के पास, कंपनीज के पास भेजते हैं। किसके लिए, ट्रेनिंग के लिए, इसे बोलते हैं Internship. अब मेरे ख्याल से आपको बात समझ में हो गई है। तो देखो दोबारा सुनना, ध्यानपूर्वक समझना। Apprenticeship programming में क्या था, ऑर्गेनाइजेशन हमारी खुद की है, वर्कर हमारे खुद के हैं, बस हमें एक मास्टर वर्कर अपॉइंट कर दिया जाता है, तो हम उसके साथ साथ काम को देखते देखते सीखते हैं। Internship में क्या होता है, कॉलेज वाले कंपनी में भेजते हैं अपने स्टूडेंट्स को, जिससे वो जो थ्योरेटिकल नॉलेज है वो अपनी प्रैक्टिकल नॉलेज को कन्वर्ट कर सकें, वो उसको बेटर तरीके से समझ सकें। अब मेरे ख्याल से आपको दोनों में डिफरेंस समझ में आ रहा होगा कि बिल्कुल ज़मीन आसमान का अंतर है Apprenticeship programming में और Internship में। नहीं आई बात ये समझ में, अभी भी कोई बात नहीं, मैं आपको रीड करके बताता हूँ, सुनो जरा ध्यान से। तो सबसे पहले Apprenticeship programming. In the apprenticeship programming a master worker और ट्रेनर इज अपॉइंटेड। कौन अपॉइंट करेगा, मास्टर वर्कर या ट्रेनर आपके लिए अपॉइंट कर दिया गया। ठीक है, हु गाइड्स द वर्कर और learner regarding the skill of job. तो जो भी काम चल रहा है उसके बारे में वो वर्कर्स को गाइड करेंगे, उन्हें समझाएंगे। The master worker performs the job, master worker ही काम करेगा, काम वही कर रहा है। And the trainee learner observe him performing, और जब वो काम करें तो ट्रेनिंग उन्हें ऑब्जर्व करेंगे, थोड़ी बहुत हेल्प भी करेंगे, बट मेन मेन फोकस यहाँ पर ऑब्जर्व का रहता है। एग्जाम्पल देख लो, प्लम्बर का काम है, इलेक्ट्रिशियन का है, आयरन वर्कर है, एक्सेट्रा। इनमें ऐसे ही होता है, पहले आप मास्टर वर्कर को देखते हो, जब आप देखते देखते थोड़ा परफेक्ट हो जाते हो, समझ में आने लगता है कि हाँ ये चीज़ ऐसे ऐसे होगी, उसके बाद फिर आप धीरे धीरे हेल्प करना स्टार्ट करते हो। ठीक, सेकंड सुनो, internship. Internship is an agreement between professional institute and corporate sector. अब ये बताओ ये दोनों कौन है? प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट यानी आपका कॉलेज, अभी बताया था ना मैंने, कॉर्पोरेट सेक्टर यानी आपकी कंपनी, प्राइवेट कंपनी हो चाहे पब्लिक कंपनी हो। तो कॉलेज वाले क्या कर रहे हैं, प्राइवेट कंपनी के साथ एक एग्रीमेंट कर रहे हैं। किस चीज़ का एग्रीमेंट कर रहे हैं कि भाई हम आपके पास स्टूडेंट्स भेजेंगे, आपको उन्हें ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी है। अच्छा एक बात बताओ, जब स्टूडेंट्स ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं किसी कंपनी के अंदर, तो कंपनी में थोड़ा बहुत काम भी तो कर रहे हैं, तो यार बदले में उन्हें पैसे भी तो मिलना चाहिए। भले वो ट्रेनिंग के साथ साथ काम कर रहे हैं, उनका एक मकसद भी है ट्रेनिंग करना, बट फिर भी आपकी कंपनी में काम कर रहे हैं तो एक थोड़ा बहुत अमाउंट तो पे करना चाहिए ना। तो ध्यान रखना, कंपनीज थोड़ा सा बिल्कुल मिनिमम अमाउंट भी उन्हें पे करती हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं स्टीपेंड। इस पर मैं आता हूँ, बट अभी से ध्यान रखना, नाम क्या है, स्टीपेंड। होता क्या है, जो कंपनी स्टूडेंट्स को या जो ट्रेनिंग, ट्रेनिंग को, ट्रेनिंग समझते हो ना, जो पर्सन ट्रेनिंग, ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहा है, तो ट्रेनिंग को जो मिनिमम अमाउंट पे करते हैं उसे बोलते हैं हम लोग स्टीपेंड। देखो जरा फिर तो पहले समझो पहले पूरी बात। तो ये क्या होता है, एग्रीमेंट होता है किस किस के बीच में, प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट और corporate sector. Where professional institute यानी आपका college send their students to various company. वो क्या करते हैं, सेंड करते हैं अपने स्टूडेंट को अलग अलग कंपनीज में। They can practice their theoretical knowledge acquired by them. तो जो उन्होंने थ्योरेटिकल नॉलेज एक्वायर्ड की है उसको उसमें को गेन करते हैं, उसको से प्रैक्टिकल नॉलेज में कन्वर्ट करते हैं, उसकी प्रैक्टिस करते हैं थ्रू प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट। आप देख लो, under this training programme the organisation gets people with fresh ideas and latest knowledge. तो इससे स्टूडेंट्स को फ्रेश आइडियाज मिलते हैं, उन्हें लेटेस्ट नॉलेज मिलती है। And the companies have to pay less amount of salary. और यह ये ध्यान रखना कि कंपनी एक लेस अमाउंट भी पे, पे करती है एज अ सैलरी के तौर पर, जिसे हम क्या बोलते हैं, स्टीपेंड। अब मेरे ख्याल से आपको बात याद रहेगी। एक लास्ट है इसी में, वो है Induction or orientation training. बिल्कुल आसान है, जब नए वर्कर्स आते हैं कंपनी के अंदर काम करने के लिए तो आप उन्हें कुछ इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड करते हो, कुछ गाइडलाइंस प्रोवाइड करते हो ताकि वो काम को स्टार्ट कर सकें। इसी को हम बोलते हैं Induction or orientation training. देखो जल्दी से रीड भी कर लो एक बार शॉर्टकट में। तो ये है आपका Induction or orientation training is a process of receiving and welcoming an employee when he first joins the company. तो जब वो पहली बार ज्वाइन करता है तो उसे सजेशन देना है, उसको वेलकमिंग करना है and giving him the best information he needs to settle down quickly and happily and start work. तो वो अच्छे तरीके से, बेटर तरीके से, हैप्पीली तरीके से काम को स्टार्ट कर सके, उसे हम बोलते हैं Induction or orientation training. ये टोटली पूरी तरीके से अलग है। इसके बाद एक लास्ट छोटी सी बात क्या है, Off-the-Job Method. तो Off-the-job Method में सिर्फ एक ही है आपके पास, कौन सा, VESTIBULE SCHOOL. इसके अंदर क्या होता है वो सुनो। यह अब आप ना तो कंपनी में हो ना आप कॉलेज में हो, आप एक ऐसे इंस्टीट्यूट में हो इस टाइम पे जिस टाइम पे ओरिजिनल रियल मशीन नहीं है। हर एक चीज़ की क्या है, डमी है। डमी समझते हो आप लोग, जनरली आप लोग मोबाइल फ़ोन वगैरह खरीदने जाते हो तो दुकानदार क्या करता है, आपको ओरिजिनल सेल फोन नहीं दिखाता है। क्यों? क्योंकि आप उसे यूज़ करके देखो, चला के देखो तो हल्का फुल्का स्क्रैच आया तो उस पर फिर वो बिकता नहीं उनके द्वारा। तो उसकी जगह वो क्या रखे रहते हैं, डमी रखे रहते हैं, शो पीस जस्ट लाइक, वो चलता नहीं है, सिर्फ देखने के लिए कि भाई देखो ओरिजिनल चीज़ ऐसी होगी। सेम क्या होता है, आप जिस इंस्टीट्यूट में गए वहाँ पर सारी मशीनरी वगैरह की पूरी ऑर्गेनाइजेशन की एक डमी टाइप एक प्रोजेक्ट बना रखा है। प्रोजेक्ट तो समझते हो ना, अलग अलग सिचुएशन को जिसकी हेल्प से हम समझा सकते हैं।
तो ऑफ द जॉब में क्या होता है, VESTIBULE SCHOOL में क्या होता है, यहाँ पर हर एक चीज़ की डमी के द्वारा आपको प्रैक्टिकल नॉलेज प्रोवाइड की जाती है। अलग-अलग सिचुएशन के हिसाब से आपको समझाया जाता है, जिससे आप अपनी स्किल को इम्प्रूव करते हो। ये आपका कहलाता है ऑफ द जॉब मेथड, या इसी को हम बोलते हैं VESTIBULE SCHOOL. देखो जल्दी से रीड कर लेते हैं। तो VESTIBULE SCHOOL means duplicate model of organisation. क्या होता है, हमारी ऑर्गेनाइजेशन की कंपनी का डुप्लीकेट मॉडल, ठीक है। Generally when the generally when the expensive and delicate machineries are involve then employees avoid using on the on the job methods of training. तो जनरली क्या होता है, जब मशीन वगैरह काफ़ी एक्सपेंसिव होती हैं, हमें मशीन वगैरह में थोड़ा डर रहता है कि यार ऐसा ना हो स्टार्टिंग में कुछ मे भी नुकसान हो जाए, तो इसलिए हम उन्हें क्या करते हैं, वर्कर्स को, न्यू वर्कर्स को डायरेक्टली मशीन पे काम नहीं करवाते हैं, हम उन्हें VESTIBULE SCHOOL के द्वारा पहले ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। तो एक dummy model of machinery is prepare. तो यहाँ पर क्या किया जाता है, डमी मॉडल प्रिपेयर किया जाता है। And instead of using original machinery employees are trained on dummy model. तो वो ओरिजिनल मशीन की जगह डमी मॉडल के ऊपर सीखते हैं। Sometimes the accountants who have to make entries in inventory register और cash register, they are first supplied the duplicate register. अच्छा, ये देखो एक एग्जांपल दे दिया कि एक अकाउंटेंट है जिसको एंट्रीज करनी है, तो आप उसे ओरिजिनल रजिस्टर की जगह आप उसे एक डुप्लीकेट रजिस्टर दे सकते हो, जिससे वो क्या करेगा, पहले डुप्लीकेट रजिस्टर में रीड लिखेगा, जब वो परफेक्ट हो जाएगा लिखते लिखते, फिर आप उसे क्या प्रोवाइड करोगे, एक ओरिजिनल रजिस्टर। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, और इसी के साथ हमारा चैप्टर हो गया स्टाफिंग ख़त्म। इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ तो थी नहीं जिसमें मैं आपको शॉर्ट ट्रिक प्रोवाइड करूं, बट हाँ यहाँ पर बेनिफिट्स ज़रूर हैं। अगर ये जो बेनिफिट्स आपको दिख रहे हैं सामने स्क्रीन पे, वैसे तो मेरे ख्याल से ईजी हैं, आपको याद हो गए होंगे, बट अगर आपको याद ना हो और अगर आप शॉर्ट ट्रिक की उम्मीद करते हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं आपको शॉर्ट ट्रिक्स भी प्रोवाइड कर दूंगा। तो फ्रेंड्स फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में।